नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Rajgir में आज से Malmas mela आरंभ। Bihar में बाढ़ को लेकर NDRF व SDRF का अभियान शुरू। दीपावली और Chhath में Delhi से आने वाली ट्रेनों में सीटें फुल। विधायकों को लेकर ADR ने जारी की रिपोर्ट। Yashasvi Jaiswal ने ये खास वीडियो किया शेयर। अब चलिए बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Rajgir में आज से Malmas mela आरंभ। आज यानी कि 18 जुलाई से Rajgir में लगने वाले विश्व प्रसिद्ध Malmas mela की शुरुआत हो चुकी है, जो कि 16 अगस्त तक चलने वाली है। बता दें कि इस मेले की शुरुआत सिमरिया धाम के महंत फलहारी बाबा के द्वारा ब्रह्म कुंड में आरती के बाद यज्ञशाला में ध्वजारोहण करके की गई। बता दें कि आज से मान्यता के अनुसार 33 कोटि देवी देवता एक महीने तक Rajgir में प्रवास करेंगे। बता दें कि मेले की शुरुआत करने के दौरान पांडा समिति के अध्यक्ष नीरज उपाध्याय, सचिव विकास उपाध्याय, कोषाध्यक्ष ओमकार नाथ उपाध्याय समेत पंडा समिति के अन्य सदस्य मौजूद रहे। बता दें कि Rajgir में 22 कुंड एवं बावन जलधाराओं में इस बार श्रद्धालु स्नान कर सकेंगे। इसके लिए सभी कुंड एवं जलधाराओं को जीर्णोद्धार किया गया है। Bihar में बाढ़ को लेकर NDRF व SDRF का अभियान शुरू। आपदा प्रबंधन विभाग की ओर से विभिन्न जिलों से मिली रिपोर्ट के आधार पर संभावित बाढ़ को लेकर सभी जिलों को दिशा निर्देश जारी कर दिया गया है और बाढ़ से बचाव के लिए सभी जिलाधिकारी को सतर्क रहने को कहा गया है। बता दें कि विभाग के मुताबिक राज्य के 28 जिले ऐसे हैं जो हर साल बाढ़ से प्रभावित होते हैं। वहीं पिछले कुछ दिनों में राज्य में हुई बारिश से कई नदियों के जलस्तर में भी बढ़ोतरी आई है। ऐसे में NDRF और SDRF की टीम को जिलों में तैनात करने की शुरुआत कर दी गई है, ताकि बाढ़ के दौरान राहत कार्य में सभी लोगों तक आराम से प्रशासनिक अधिकारियों को भेजा जा सके। इन सब के अलावा सभी बांधों पर भी निगरानी बढ़ा दी गई है। वहीं बाढ़ से बचने के लिए स्थानीय लोगों की भी मदद ली जाएगी, ताकि इससे जुड़ी जानकारी प्रशासन तक जल्द से जल्द पहुंच सके। दीपावली और Chhath में Delhi से आने वाली ट्रेनों में सीटें फुल। 12 नवंबर को दीपावली और 17 नवंबर को नहाए खाए है। ऐसे में Delhi से आने वाले ट्रेनों में 14 नवंबर तक की सीटें फुल हो गई हैं। बता दें कि बुकिंग खुलते ही Delhi से आने वाली ट्रेनों में सीटें फुल हो गई। 9 नवंबर से 14 नवंबर तक Delhi से आने वाली सभी ट्रेनें फुल दिख रही। हालांकि 12 नवंबर को तेजस राजधानी में एसी थ्री में दो सौ बासठ और डिब्रूगढ़ राजधानी में इकसठ कंफर्म टिकट उपलब्ध है। मालूम हो कि Delhi से आने वाली ट्रेनों में अगर वेटिंग की बात करें तो तेजस राजधानी एसी थ्री में एक सौ तैंतीस, डिब्रूगढ़ राजधानी एसी थ्री में बावन, हावड़ा दुरंतो एसी थ्री इक्कीस, स्लीपर इकहत्तर, संपूर्ण क्रांति एसी थ्री दो सौ उनतालीस, एसी थ्री ई उन्नासी, sleeper regret Magadh AC three अड़सठ, स्लीपर एक सौ संतावन और श्रमजीवी एसी थ्री में चौरासी, स्लीपर में दो सौ छब्बीस वेटिंग है। उत्पाद विभाग की टीम ने शराब की खेप की बरामद। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सामने आते रहते हैं। बता दें कि ताजा मामला जमुई का है, जहां उत्पाद विभाग की टीम के द्वारा जमुई के अलग अलग जगहों पर छापेमारी कर शराब की बड़ी खेप बरामद की गई है और साथ ही तीन बाइक के साथ चार तस्करों को भी गिरफ्तार किया गया, जिनकी पहचान लछुआर थाना क्षेत्र के बाल्डा गांव निवासी महेश पासवान, टाउन थाना क्षेत्र के गरसंडा गांव निवासी सोनू कुमार, झाझा थाना क्षेत्र के दिगरा गांव निवासी धर्मेंद्र कुमार और चिक्कू कुमार के रूप में हुई है। बता दें कि विभाग की टीम के द्वारा तस्करों के पास से कुल चौरासी लीटर अवैध शराब बरामद किए गए हैं। सबके अलावा टीम के द्वारा चकाई और बामदा चेकपोस्ट से शराब के नशे में कुल बारह लोगों को गिरफ्तार किया गया है। अगले पांच दिनों तक राज्य में कम होगी बारिश। पिछले कुछ दिनों से राज्य के कई जिलों में हुई बारिश से लोगों को गर्मी से थोड़ी राहत मिली थी, लेकिन अब अगर मौसम विज्ञान केंद्र पटना की माने तो आने वाले पांच दिनों में मानसून के गतिविधि में कमी आ सकती है। अगले पांच दिनों तक अल्पवृष्टि का पूर्वानुमान है। बता, बता दें कि पटना मौसम वैज्ञानिक आशीष कुमार के द्वारा कहा गया है कि इन दिनों मौसम के पूर्वानुमान के अनुसार मानसून द्रोणी रेखा बीकानेर, सीकर, उड़ई, सिद्धि, अंबिकापुर, बालासोर से होकर दक्षिण पूर्व की ओर से पूर्व मध्य बंगाल की खाड़ी तक प्रभावी है। इसे लेकर प्रदेश में मानसून की गतिविधि में अगले पांच दिनों में कमी आएगी। हालांकि इन पांच दिनों में उत्तर पूर्व के कुछ हिस्सों में हल्की मध्यम स्तर के बारिश के साथ में गर्जन और वज्रपात की संभावना बन रही है। राज्य के इस जिले में चल रही नकली सिगरेट बनाने की फैक्ट्री का हुआ खुलासा। Bihar के कैमूर जिले के चांद थाना क्षेत्र के ब्यूरी गांव में भभुआ एसडीपीओ के नेतृत्व में पुलिस के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर 15 बड़े ब्रांडों के नकली सिगरेट तैयार करने वाली फैक्ट्री का खुलासा किया गया है। बता दें कि पुलिस को इस फैक्ट्री से छापेमारी के दौरान 20 करोड़ से ज्यादा के तैयार किए गए सिगरेट बरामद किए गए हैं और साथ ही इस कारोबार से जुड़े नौ लोगों को भी गिरफ्तार किया गया और इन सबके अलावा तैयार सारे सिगरेट को और उपकरण को सील कर दिया गया है। हालांकि इस फैक्ट्री का मालिक अभी तक फरार चल रहा है, जो उत्तर प्रदेश का रहने वाला बताया जा रहा। बता दें कि इस बात की जानकारी कैमूर एसपी ललित मोहन शर्मा के द्वारा दी गई है। फिलहाल पुलिस इस मामले में छानबीन कर रही है कि सेलिंग और सरगना कहां कहां तक है। छापेमारी के दौरान टीम में शामिल सभी पुलिस पदाधिकारियों को सम्मानित किया जाएगा। विधायकों को लेकर ADR ने जारी की report. Association for democratic reformers यानी कि ADR के द्वारा देश के अलग अलग राज्यों की 4001 विधायकों से जुड़ा एक रिपोर्ट तैयार जारी किया गया है, जिसके अनुसार Bihar में सड़सठ प्रतिशत विधायक ऐसे हैं जिन पर आपराधिक मामला दर्ज है। इस मामले में Bihar के पड़ोसी राज्य झारखंड, पश्चिम बंगाल और उत्तर प्रदेश आगे हैं, जिसमें से पचास ऐसे विधायक हैं जिन पर गंभीर आपराधिक मामला दर्ज है। वहीं अगर हम शैक्षणिक पैमाने पर बात करें तो Bihar के विधायकों की स्थिति पड़ोसी राज्य उत्तर प्रदेश की तुलना में स्थिति संतोषजनक है। राज्य के बासठ प्रतिशत विधायक स्नातक और उससे अधिक योग्यता वाले हैं। इसके अलावा महिलाओं से अत्याचार करने में आरोपित चुनाव जीतकर विधायक बनने वाले आंकड़े से Bihar बच गया है। Bihar टीम ने जीती under-19 football trophy. 14 से 16 जुलाई तक असम के गुवाहाटी में आयोजित राष्ट्रीय स्तर मिनी फुटबॉल प्रतियोगिता में Bihar टीम ने जीत हासिल कर ली है। वहीं Bihar को मिले इस सफलता के बाद Bihar टीम के कप्तान और सहरसा निवासी राणा कुमार पासवान को बेस्ट प्लेयर अवार्ड से सम्मानित किया गया।
दरअसल गुवाहाटी में mini football federation of India के द्वारा आयोजित अंडर 19 राष्ट्रीय स्तरीय प्रतियोगिता में Bihar team के द्वारा विभिन्न राज्यों की टीम को हराकर फाइनल में जगह बनाई गई थी और फिर फाइनल में असम को हराकर विजेता ट्रॉफी पर कब्जा कर लिया गया। बता दें कि इस प्रतियोगिता में Bihar के अलावा तेलंगाना, केरल, अरुणाचल प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, झारखंड, उड़ीसा, असम, सिक्किम और बंगाल की टीम ने भाग लिया था। Bihar के कई गांवों में घुसा पानी, अलर्ट जारी। नेपाल में हो रही बारिश से Bihar के आधे दर्जन से अधिक नदियों में पानी की मात्रा में बढ़ोतरी होती जा रही है। ऐसे में संभावित बाढ़ को लेकर अलर्ट जारी कर दिया गया है। मालूम हो कि कई नदियां लाल निशान के ऊपर पहुंच चुकी है, जिनमें कोसी, बागमती, महानंदा, कनकई, परमान और घोघा शामिल है। वहीं अगले कुछ घंटों में कमला और अधवारा समूह की भी नदियां लाल निशान को पार कर जाएंगी। बता दें कि नदियों के जलस्तर में बढ़ोतरी होने से बांधों पर दबाव बढ़ रहा है और कई इलाकों में पानी भी घुसाए हैं। उधर गंगा, गंडक, घाघरा, खिरोई, लल, बकिया, बूढ़ी गंडक और पुनपुन नदी का भी जलस्तर में बढ़ोतरी हो रहा है। इनमें से कई नदियां लाल निशान की ओर बढ़ रही हैं। Hajipur seat से चुनाव लड़ने को लेकर Chirag paswan ने की औपचारिक घोषणा। आज Delhi में एनडीए की बैठक हो रही है, जिसमें लोजपा रामविलास Chirag paswan भी शामिल हुए हैं। वहीं वहीं बीते दिन वह एनडीए में भी शामिल हो चुके हैं। ऐसे में आज बैठक में शामिल होने से पहले Chirag paswan के द्वारा मीडिया से बातचीत करते हुए औपचारिक तौर पर यह घोषणा की गई कि अब लोजपा रामविलास एनडीए का हिस्सा है। उन्होंने कहा कि बीजेपी के कारण नहीं, मैंने नीतीश के कारण एनडीए छोड़ा था, लेकिन अब हम एक बार फिर से एनडीए के साथ हैं। हमने कभी पार्टी के सिद्धांतों से समझौता नहीं किया। नीतीश कुमार कभी किसी के साथ नहीं रहते, वे सिर्फ कुर्सी के साथ रहते हैं। इसके साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि वह Hajipur seat से चुनाव लड़ेंगे। वहीं उन्होंने एनडीए में सीट बंटवारे को लेकर कहा कि सीट के बारे में बताना गठबंधन धर्म के खिलाफ है। इसके अलावा उन्होंने चाचा पशुपति पारस के साथ आने पर कहा कि चाचा जी पहले ही फैसला ले चुके हैं कि भतीजे के साथ नहीं आना है। Samrat Chaudhary के खिलाफ थाने में शिकायत दर्ज। विधानसभा मार्च के दौरान हुए घटना को लेकर एक तरफ जहां बीजेपी सांसद जनार्दन सिंह सिग्रीवाल के द्वारा पटना के डीएम और एसएसपी समेत अन्य अधिकारियों के खिलाफ केस दर्ज करने का आवेदन दिया गया, तो वहीं दूसरी ओर अब जेडीयू नेता रंजीत कुमार के द्वारा भी Samrat Chaudhary के खिलाफ कोतवाली थाना में लिखित शिकायत दर्ज करवाई गई है और उन्होंने आरोप लगाया है कि विधानसभा मार्च के दौरान Samrat Chaudhary के द्वारा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को लेकर अभद्र भाषा का इस्तेमाल किया गया था, जिससे कि उनकी और उनके प्रति आस्था रखने वाले लोगों की भावना को ठेस पहुंचा है। बता दें कि जेडीयू की ओर से Samrat Chaudhary के खिलाफ कार्रवाई की मांग करते हुए अपनी शिकायत दर्ज करवाई है। Tej Pratap Yadav ने बनाया छात्र राजद भारत नाम से नया Facebook. राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे और Bihar सरकार में पर्यावरण मंत्री Tej Pratap Yadav के द्वारा छात्र राजद को पूरे भारत में फैलाने के लिए एक नया Facebook बनाया गया है, जिसका नाम छात्र राजद भारत है। बता दें कि उन्होंने इस पेज के जरिए बीते दिन कहा कि छात्र राजनीति से ही मुलायम सिंह यादव, लालू प्रसाद, नीतीश कुमार निकले हैं। उन्होंने कहा कि छात्र राजद का एक ही कार्यकर्ता राजद को मजबूती देने वाला है। पर्यावरण मंत्री रहते हुए मेरी यह पूरी कोशिश है कि Bihar ग्रीनमय हो जाए। छात्र राजद संगठन को डूबना नहीं है, बल्कि और ऊंचाइयों तक ले जाना है। उन्होंने कहा कि महागठबंधन के लोगों की एकजुटता को देखकर बीजेपी तिलमिला गई है। 2024 में केंद्र सरकार गद्दी छोड़ देगी, यह मेरी भविष्यवाणी है।
Kedarnath मंदिर में mobile और कपड़ों को लेकर बने नए नियम। श्री बद्रीनाथ Kedarnath मंदिर समिति के अध्यक्ष अजय अजेंद्र के द्वारा मीडिया से बातचीत करते हुए यह जानकारी दी गई कि Kedarnath मंदिर के अंदर फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी पर प्रतिबंध लगा दिया गया है और इसको लेकर जगह जगह पर मंदिर परिसर में चेतावनी बोर्ड भी लगा दिए गए हैं। ऐसे में अगर कोई व्यक्ति यह काम करता पकड़ा जाता है तो उसके ऊपर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने बताया कि पिछले कुछ समय से कुछ तीर्थयात्री मंदिर के अंदर अभद्र तरीके से वीडियो और रील बनाते थे, इसी को देखते हुए यह पाबंदी लगाई गई है। इसके साथ ही मंदिर और मंदिर परिसर में मर्यादित वस्त्र धारण करने को भी कहा गया है। इसके अलावा मंदिर प्रांगण में तंबू या शिविर स्थापित करना दंडनीय अपराध है। ऐसे में अगर इन अपराधों को कोई करता हुआ पाया जाता है तो उस पर सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। CM Nitish के खिलाफ Bengaluru में poster war. आज Bengaluru में हो रही विपक्षी एकता की दूसरी बैठक में 20 से ज्यादा गैर भाजपा पार्टियों के शीर्ष नेताओं ने भाग लिया है। लेकिन मालूम हो कि बैठक शुरू होने से पहले मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को टारगेट करते हुए Bengaluru में उनके खिलाफ कई पोस्टर्स लगाए गए हैं, जिसमें CM Nitish को अनस्टेबल प्राइम मिनिस्टर उम्मीदवार बताया गया और, और साथ ही इस पोस्टर्स में हाल में गिरे सुल्तानगंज ब्रिज की भी तस्वीर लगाई गई है और बताया गया है कि पहली बार यह ब्रिज अप्रैल 2022 में और दूसरी बार जून 2023 में गिरा। वहीं दूसरी पोस्टर में नीतीश कुमार की तस्वीर को लगाकर यह बताया गया है कि उन्होंने पानी के अंदर ब्रिज बनाने का काम किया है। मालूम हो कि इन पोस्टर्स को लेकर ऐसी आशंका जताई जा रही है कि यह पोस्टर बीजेपी की ओर से लगाए गए हैं। हालांकि पोस्टर्स पर किसी का नाम नहीं है और न ही किसी ने अभी तक इन पोस्टर्स को लेकर दावा किया है कि यह पोस्टर्स उनकी तरफ से लगाए गए हैं। Yashasvi Jaiswal ने ये खास वीडियो किया शेयर। डेब्यू टेस्ट में शतक जड़ने के बाद Yashasvi Jaiswal के द्वारा अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक वीडियो शेयर किया गया है, जो कि वेस्टइंडीज के खिलाफ पहले टेस्ट मैच का है। इस वीडियो में यशस्वी डेब्यू टेस्ट मैच में शतक जड़ने के बाद खास अंदाज में सेलिब्रेट करते हुए नजर आ रहे हैं। वीडियो के साथ यशस्वी ने कैप्शन लिखा है कि अपने सपनों पर भरोसा रखना चाहिए क्योंकि वह एक दिन जरूर पूरे होते हैं। मुझे यकीन है और मैंने भरोसा रखा और डेब्यू में सेंचुरी जड़ दी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि डेब्यू टेस्ट में शतक जड़ने के बाद Yashasvi Jaiswal के द्वारा कई रिकॉर्ड्स को ध्वस्त किया गया है। उनके इस तूफानी पारी के बदौलत टीम इंडिया को मजबूती मिली और भारत ने पहला टेस्ट एक पारी और 141 रन की वजह से अपने नाम किया। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है मुटु रंगीला, कमलेश शर्मा, रंजीत मिश्रा, उमेश ऋषिदेव, मृत्युंजय कुमार, रवि कुमार राम, सदुल्लाह पलवी, मोहम्मद सकीर हुसैन, मोहम्मद छंद, ऋषि ठाकुर, बाबूलाल मरांडी, अनवर करीम खान, कामेश्वर पीडी सिंह, नुरुल ओधा, रविशंकर। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आज से शुरू हुए Malmas mela में आप घूमने जाने वाले हैं या नहीं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देखें चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देखें तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।